नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं, एक रिपोर्ट आई है जिस रिपोर्ट का नाम है करप्शन, चल रहा है ना ये, हाँ, Corruption Perception Index यानी CPI 2021। इसके अंदर बताया गया है कि भारत के अंदर भ्रष्टाचार के क्या हालात हैं, भारत पूरे वर्ल्ड के अंदर कौन सी रैंकिंग प्राप्त किया है भ्रष्टाचार के अंदर, या फिर कुछ सुधार हुआ है नहीं हुआ है, या फिर बाकी अन्य देशों के बारे में भी जानेंगे, हमारे पड़ोसी देशों के बारे में भी जानेंगे कि भ्रष्टाचार के क्या हाल है। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, हाल ही में ये एक एनजीओ है Transparency International, इसने भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2021 जारी किया है। इंग्लिश में बोले तो Corruption Perception Index 2021 किसके द्वारा रिलीज किया गया है? Transparency International के द्वारा। भारत को इसने रैंक दिया है, 85 रैंक दिया है करप्शन के, मतलब कि भारत जो है वो 85 रैंक में मतलब आता है कितने देशों के अंदर, 180 देशों के अंदर। अभी बात करेंगे कि पिछले देश, पिछले हमारे जो रिकॉर्ड रहा है यानी हमें जो रैंक मिला था उसमें कितना सुधार आया है। अभी बात करें कि ये जो रिपोर्ट है एनजीओ के द्वारा रिपोर्ट दी गई है, इसमें बताया गया है कि 86% देशों के अंदर, 86% यानी जो 180 देश हैं उसमें से 86% देशों के अंदर जो भ्रष्टाचार को नियंत्रण यानी कंट्रोल करने की जो स्थिति है उसमें कुछ ज्यादा चेंजेस आए नहीं है। चेंजेस आए तो छोड़ो, वो खराब और हुई हैं। इसी रिपोर्ट के अंदर ये बात बोली गई है। आगे चलते हैं, थोड़ा बहुत इसके बारे में बता देते हैं कि जो एनजीओ है Transparency International, ये है क्या। ये एक एनजीओ जिसकी स्थापना 1993 के अंदर बर्लिन में, जर्मनी में की गई थी। क्या काम करते हैं, क्या होते हैं इसके पर्पस? इसका काम ये होता है कि ये जो, जो सिविलियन है उनसे आइडियाज लेते हैं और उसके थ्रू जो वर्ल्ड में जो भ्रष्टाचार है उसके खिलाफ ये मुकाबला करते हैं या लड़ते हैं। साथ ही साथ जो भ्रष्टाचार से, जो करप्शन से जो क्रिमिनल जो एक्टिविटीज हो रही हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज हो रही हैं, उसको रोकने का ये काम करते हैं। ये दो रिपोर्ट प्रकाशित करते हैं, एक तो है वैश्विक भ्रष्टाचार बैरोमीटर यानी ग्लोबल करप्शन बैरोमीटर, और दूसरा है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक जो अभी हम पढ़ रहे हैं। अभी ये एक स्केल निकालता है, जैसे आपके सामने लिखा हुआ है ना जीरो या फिर हंड्रेड। जीरो का मतलब होता है बहुत ज्यादा खराब है वहां पे, यानी हाईली करप्ट देश है। अगर किसी ने हंड्रेड नंबर प्राप्त किए यानी बहुत क्लीन है, यानी एक नंबर देता है जीरो से लेके हंड्रेड तक। ये रैंक नहीं है, ये नंबर है यहाँ पे, जिसने जितना ज्यादा नंबर लिए वो उतना ही ज्यादा अच्छा देश। अच्छा, अब थोड़े बात कर लेते हैं, एक सौ अस्सी देश हैं इसके अंदर। इस 180 देशों के में इसने क्या किया है, वहां जो जैसी व्यवस्था है देशों के अंदर, वहां पर इन्होंने वहां के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो बिजनेसमैन हैं, उनसे राय ली और उनके अकॉर्डिंग अपनी रिपोर्ट पेश की। अभी सोचते हैं कि रिपोर्ट कैसे निकालें, क्योंकि इन्होंने काफ़ी लोगों के दिमाग में सवाल आता है, अरे निकाल क्या ले, कैसे लेते हैं रिपोर्ट, हमसे तो किसी ने पूछा ही नहीं। तो एक्चुअल में जो एक्सपर्ट्स होते हैं उनसे ये बात करते हैं, वहाँ के जो देश, जो देश हैं, देशों में जो वहाँ के जो कारोबारी हैं या फिर जो बिजनेसमैन है उनसे बात की जाती है, उनसे पूछा जाता है कि आपको बिजनेस करने में कितनी सुविधा है या आपको कोई पैसे खिलाने पड़ते हैं अपना काम करवाने के लिए, तो सब उनसे पूछा जाता है, तब जाके ये रिपोर्ट देते हैं अपनी। और अपनी इस रिपोर्ट के अंदर ये थर्टीन यानी तेरह डेटा यानी तेरह स्रोत, स्रोतों को ये ऊपर निर्भर करते हैं कि इन इन इनके पैरामीटर के ऊपर ये मापते हैं कि कितना इस देश के अंदर भ्रष्टाचार है। और ये अपनी उस रिपोर्ट में जीरो से लेकर सौ तक नंबर देते हैं। अब इसी नंबर में से इन्होंने बताया है कि जो 180 देश हैं उस 180 देशों में दो तिहाई से अधिक यानी 180 का दो तिहाई नहीं 120 से भी प्लस 120 प्लस कंट्रीज यानी 68% कंट्रीज का स्कोर जो है वो 50 नंबर से भी नीचे रहा है। यानी 50 जीरो से लेके 100 नंबर है उसमें से 50 नंबर भी नहीं ले पाए हैं। और पूरे वर्ल्ड का अगर आप एवरेज निकालो तो 43 ही निकल के आता है। अब बताया जा रहा है कि देखिए 2012 के बाद काफी देशों ने प्रगति तो की है अपना नंबर सुधारने के अंदर, 25 देशों ने अपना स्कोर मतलब उन्होंने इसमें इंक्रीज किया है, लेकिन मतलब उसी समय में 23 देशों ने अपने स्कोर के अंदर गिरावट भी लाई है। अब जो सबसे टॉप पे रहे हैं भैया, क्लास में कौन टॉप पे आया है? क्लास में जो टॉप पे आए हैं वो न, वो है यहाँ पर आपके सामने Denmark, Finland, न्यूजीलैंड, यही रहे हैं जिन्होंने 88 नंबर लिए हैं। देखिए 100 तो किसी ने नहीं लिए, कोई मतलब फुल बटे फुल नंबर लेके नहीं बैठा है, लेकिन हाँ सबसे टॉप यही रहे हैं बच्चे, ये टॉप पे हैं। आ, इसी के साथ साथ नॉर्वे, सिंगापुर, स्वीडन जिन्होंने 85, स्विट्जरलैंड 84, नीदरलैंड 82, लग्जमबर्ग 81 और जर्मनी 80, ये टॉप 10 कंट्रीज हैं। ऊपर ऊपर का तो बता दिया भैया टॉप कौन है। आओ जरा थोड़ा सा नीचे वालों का यानी बैक बेंचर्स के बारे में जान लेते हैं। जो बैक बेंचर्स जिन्होंने खराब प्रदर्शन किया है वो है दक्षिण सूडान, 11 नंबर लिए हैं, यानी एक तरीके से जीरो नंबर भी किसी ने नहीं लिए हैं। सीरिया ने 13, सोमालिया ने 13, इन्होंने इतने नंबर लेकर सबसे ज्यादा नीचे का स्थान प्राप्त कर लिया है, यानी ये तीन बैंक बेंचर है। साथ ही साथ और भी हैं, जैसे कि आप देख रहे हो आर्म्ड कन्फ्लिक्ट चल रहा है कई देशों के अंदर, मतलब कि बंदूकों के सहारे सत्ता प्राप्त की जा रही है। तो जैसे वहां पर जैसे वेनेजुएला हो गया, इन देशों के अंदर अफगानिस्तान हो गया, उत्तर कोरिया हो गया। अब उत्तर कोरिया में मुझे ये चीज़ समझ नहीं आती भाई किसने रिपोर्ट, यानी वो बिजनेसमैन था, कितने ऐसे बिजनेसमैन निकल के आगे जिन्होंने बताया कि भैया इतना इतना हमें करना पड़ता है, ये समझ में नहीं आता मुझे। चलो खैर, तो यहाँ पर उत्तर कोरिया हो गया, यमन हो गया, इक्वेटोरियल हो गया, इक्वेटोरियल गिनी हो गया, लीबिया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, इन्होंने जो है वो सबसे कम स्कोर प्राप्त किए हैं। ये मतलब कह सकते हैं कि बैक बेंचर्स हैं जिनके बहुत कम नंबर आए हैं। अब आगे चलते हैं, हम थोड़ा सा भारत के बारे में जान लेते हैं कि भारत कहाँ पर आता है। बाकी हमें देशों का भी ध्यान दिया, थोड़ा बहुत हमने देश के बारे में बताइए। देखिए भारत जो है वो 180 देशों में पिचासीवें स्थान पर है। 2020 से हम काफी अच्छी सुविधा मतलब कह सकते हैं कि पोजीशन पे है। 86 रैंक था, एक रैंक में हमने काफी ज्यादा बढ़ोतरी कर ली है। हाँ, 2019 में देखें तो हमें 80 रैंक प्राप्त हुआ था, यानी हम काफी अच्छे हालात पर थे, लेकिन यहाँ पर हमें पिचासीवें स्थान पर रख दिया गया।
खैर, हमें नंबर कितने मिले? देखिए, हमें नंबर मिले 40, 100 में से हमें 40 नंबर देकर हमें पास कर दिया गया कि लो भैया तुम पास हो यहाँ से। और देखा जाए तो भूटान को छोड़ो, हमारे जो पड़ोसी देश है भूटान को छोड़ दें, बाकी के जो पड़ोसी देश हैं <laughs> उसमें से हमने काफ़ी ज़्यादा अच्छी रैंकिंग प्राप्त कर ली है। यानी खुश होने वाली बात यह होता है ना कि हम थोड़े से हम नीचे वालों को देखकर ही खुश हो जाते हैं कि भैया उन्होंने कितना स्कोर किया है, उससे देखा जाए तो हम काफ़ी सही <laughs> पोजीशन के ऊपर हैं। पाकिस्तान भाई 16 स्थान नीचे गिर गया है, एक सौ चौ-, एक सौ चालीस में, यानी बहुत ज़्यादा करप्शन बढ़ गया है पाकिस्तान के अंदर। अब पिछले एक दशक में, यानी कहें तो 10 साल में भारत का स्कोर काफ़ी हद तक स्थिर रहा है, मतलब इंप्रूवमेंट कमी देखने को मिली है। अब यहाँ पर जो वहीं कुछ ऐसे जो तंत्र हैं भ्रष्टाचार में मदद कर सकते हैं, मतलब कि भ्रष्टाचार में जो मदद करने वाले जो हो गए ना वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो रहे हैं, कमज़ोर हो रहा है सिस्टम। हालांकि जो इसको बताया गया है कि देश की जो लोकतांत्रिक स्थिति है, जो डेमोक्रेटिक जो पोजीशन है, वो उसको लेकर इसी रिपोर्ट के अंदर बोला गया है कि देखिए वो चिंताजनक है, क्योंकि यहाँ पर जो है जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं, जो यहाँ पर संस्थागत नियंत्रण जो कि इंस्टीट्यूशंस हैं कुछ जो सरकार से सवाल पूछते हैं, उनके ऊपर लगाम कसी जा रही है, फंडामेंटल राइट्स को कम किया जा रहा है। पता नहीं है कहाँ से लेके आते हैं रिपोर्ट। अच्छा, इसके खिलाफ इन्होंने बोला है कि देखिए जब भी हम कोई बात बोलते हैं तो इसको सरकार कहती है कि देखिए ये तो राष्ट्रीय सुरक्षा के खिलाफ है, या ऐसे ऐसी कोई अगर सरकार के खिलाफ कोई बात बोल दे, उनके बारे में कोई रिपोर्ट लेके आ जाए तो कहेंगे कि राष्ट्रीय सुरक्षा के खिलाफ है, मानहानि का मुकदमा लगा देंगे, देशद्रोह का मुकदमा लगा देंगे, अभद्र भाषा बोल देंगे, बोलेंगे कि न्यायालय की अवमानना की है या फिर विदेशी फंडिंग संबंधी नियमों को लेकर ये सीधा उनके ऊपर मतलब कि उन पर निशाना बनाते हैं। क्लियर? पता नहीं कहाँ कहाँ से लेके आते हैं रिपोर्ट, हमें भी नहीं पता है ये कहाँ से लेके आए हैं। खैर, यहाँ पर भारत की आप एक पोजीशन देख सकते हैं कि 180 में से 85 रैंक है, 100 में से हमारा नंबर आए हैं 40। वहीं अगर पाकिस्तान, हम इसको देख लेते हैं बेचारे को, 100 में से 28 नंबर लिए हैं, 180 में से 140 इसने नंबर लिए हैं। क्लियर? एक मतलब कि 140 में इसका रैंक रहा है। आगे चलते हैं। अभी कह रहे हैं कि देखिए इस रिपोर्ट में बोला गया है कि डेमोक्रेसी मतलब उसका पतन हो रहा है डेमोक्रेसी का। जैसे कि बेलारूस में जो विपक्ष, जो अपोजिशन के समर्थक हैं, उनको जैसे मारा गया है, उनको जैसे पीछे हटाया गया है, निकारागुआ के अंदर मीडिया आउटलेट्स को बंद किया गया है, जो वहाँ की सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको बंद किया गया है, सूडान के अंदर जो प्रदर्शनकारी हैं उन्होंने जैसे हिंसा का काम किया है, फिलीपींस के अंदर जो ह्यूमन राइट्स की रक्षा करने वाले हैं उनकी हत्या की जा रही है। तो बताया जा रहा है कि दुनिया भर के अंदर मानवाधिकार और लोकतंत्र को खतरा बन रहा है। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि केवल उन्हीं देशों के अंदर नहीं जहां पर एडमिनिस्ट्रेशन कमजोर है, जहां की स्थिति कमजोर है, बावजूद उन देशों के अंदर भी जहां पर डेमोक्रेटी है, वहां पर जिनका एडमिनिस्ट्रेशन काफी स्ट्रोंग है, वहां पर भी ऐसी चीज़ें देखी जा रही हैं कि वहाँ पर राइट्स को कम किया जा रहा है, वहाँ पर भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। बोला जा रहा है कि 2012 में लगभग 2012 के बाद लगभग 90% देशों ने कहा है कि जो डेमोक्रेटिक जो राइट्स हैं उनके अंदर मतलब कि डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी जो है वहाँ पर नागरिक स्वतंत्रता में गिरावट आई है, यानी नागरिकों को जो लिबर्टी जो आज़ादी दी जाती है उनमें कमी की गई है, ये बात बोली गई है। 2012 के बाद 90% देशों में ऐसा हुआ है। अभी लोगों मतलब कि जो देश हैं उन्होंने फ़ायदा उठाया है कोविड नाइन्टीन महामारी का। कहा जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण लोगों को बोलने नहीं दिया गया, बोलने नहीं दिया गया, घरों से बाहर नहीं निकलने दिया गया, उनको रैली नहीं करने दी गई, उनको एकजुट नहीं होने दिया गया, उनको आवाज़ नहीं उठाने दी गई, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे इन्होंने। आगे चलते हैं। अब बात बोली गई कि बहुत सारे जो उच्च स्कोरिंग जो देश हैं जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया है उनमें भी भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। ऐसा नहीं है कि केवल जो लो कंट्रीज हैं जिन्होंने कम रैंक प्राप्त किया वहीं पर काफ़ी सारे उच्च स्कोरिंग जो कंट्री हैं उनके अंदर भी भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। साथ ही साथ ये जो सब सत्ता परिवर्तन देखते हैं ना, किसी ने सत्ता परिवर्तन कैसे कर ली? हिंसा के माध्यम से, यानी बंदूक के नोक पे उन्होंने सत्ता अपने हाथ में ले ली। लेकिन केवल हिंसा ही नहीं, बावजूद इसके कि डेमोक्रेसी को कमजोर करने के काफ़ी काम किए जा रहे हैं, जिसके चलते क्या है कि सत्ता परिवर्तन की जाती है। सत्ता को मतलब कि वहां पर जनता के राइट्स को दबा दिया जाता है, वहां उनके पॉलिटिकल राइट्स को नीचे दबा दिया जाता है। जो वहां के जो इलेक्शन बॉडीज हैं, जो ऑटो मतलब कि अपने आप काम करने वाली होती है ना, स्वायत्ता प्राप्त जो बॉडीज होती है, उनके राइट्स को कमजोर करने मतलब उनको कमजोर कर दिया गया है, मीडिया को कंट्रोल कर लिया गया है। अब मीडिया को जैसे कंट्रोल कर रहे हैं, जो भ्रष्ट जो शासन है वो उनको उनसे कोई सवाल ही नहीं पूछ रहा, इसलिए भ्रष्टाचार वहां पर पनपता जा रहा है। अब लोगों की मांग क्या है, सुझाव दी जा रही है कि देखो लोगों की मांग करनी चाहिए, लोगों को ये मांग करनी चाहिए वहां की सरकार से कि आप राइट्स कम नहीं कर सकते हमारे। साथ ही साथ जो एजेंसीज जहां पर जो पावर में जो गवर्नमेंट है उससे जो सवाल पूछ रही है उनको आपको रिस्टोर करना होगा, वापस उनको लाना होगा, आप उनको बंद नहीं कर सकते। साथ ही साथ वर्ल्ड लेवल पे इसका मुकाबला करना होगा भ्रष्टाचार का। दूसरी बात ये बोली गई कि आपको जो सूचना का जो अधिकार है, राइट टू इंफॉर्मेशन, उसको कायम रखना होगा। ऐसा नहीं कि आप उसे बंद कर दो, और वो भी किसके ऊपर, सरकारी व्यय के ऊपर। ऐसा नहीं व्यक्ति आकर सूचना का अधिकार ले रहा है और उसी को रुपए देने पड़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीजें जो है वो मांगे करनी चाहिए जनता को अपनी सरकार से। साथ ही साथ बोला गया है कि जो मौलिक अधिकारों के अंदर परिवर्तन किया जा रहा है या कहें कि उनको कम किया जा रहा है, उनको रोकना होगा। उनको मतलब कि अगर वो कम होंगे तो देश के अंदर वास्तव में भ्रष्टाचार बढ़ेगा। अगर किसी के फंडामेंटल राइट्स कम कर दिए जाएं तो फंडामेंटल राइट्स को कम होने से, उनकी पावर कम होने से रोकना होगा। साथ ही साथ उन लोगों को भी इकट्ठा होना होगा जो जागरूक है भाई, जिनको समझ है इन चीज़ों की, तो उनको जो स्वतंत्र रूप से इकट्ठा हो सकें तो उनको खुले तौर पर बोलने के लिए यहाँ पर आना होगा एक साथ, वो इसके ऊपर बात कर सकें। दूसरी बात, जितनी भी जो भ्रष्टाचार एजेंसियां हैं, जैसे भ्रष्टाचार विरोधी एजेंसियां हैं, जहां पर जिन देशों में ऐसे है कि जहां पर भ्रष्टाचार विरोधी एजेंसियां नहीं है, जो एंटी करप्शन एजेंसीज नहीं है, तो उनको एक सम्मेलन हुआ था, या कहें कि 2012 में जकार्ता में एक स्टेटमेंट या कोलंबो कमेंट्री, तो यहाँ पर एक टिनीवा विजन नाम सामने आया था, जिसके थ्रू जो है वो भ्रष्टाचार को कंट्रोल किया जा सकता है। साथ ही ये बात बोली गई है कि यूएन के जो कन्वेंशन है उसको एक रूप से अपना कर पूरे वर्ल्ड के अंदर मतलब कि करप्शन के खिलाफ लड़ा जा सकता है। तो ये सब बातें बोली गई हैं। ये इस रिपोर्ट में बोला गया कि भारत में क्या कुछ नहीं हो रहा उसके बारे में जान लेते हैं कि भारत में क्या क्या चीजें हैं। देखिए, भारत के अंदर जो करप्शन से रिलेटेड है, द इंडियन पीनल कोड 1860 है, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 है, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002 है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 है, द कंपनीज एक्ट 2013 है, लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है। ये सब चीजें हैं जो भारत के अंदर करप्शन को रोकने के लिए काम करती हैं। आई होप सो ये चीजें आपको समझ में आई होगी कि भारत के अंदर कितना करप्शन बढ़ रहा है और कितना नहीं बढ़ रहा है, इस एजेंसी ने कहां से रिपोर्ट निकाली है, फंडामेंटल राइट्स को कम किया गया है। तो ये अब आपके ऊपर है कि आप क्या सोचते हैं। आई होप सो आप लोगों को ये चीजें समझ में आई होगी। और हाँ, आपको ये जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं वहां से। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो लाइक तो बनता ही है, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी बनता है, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो क्या कर सकते हैं भैया, शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.